दोस्तो नमस्कार मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आपका दिल और दिमाग इतना कमजोर हो गया है कि इंजायटी, घबराह, डर लगना, बेचैनी होना, हाथ पेर कापना जैसी समस्याइं आपका पीछा ही नहीं छोड़ रहे हैं लेकिन आपकी ये समस्या जो मैंने बताई एंजायटी, घबराह, बिचैनी, हाथ पेर कापना, दिल की धरकन तेज हो जाना नकारात्मक विचारों का बार बार आना, दिन भर नकारात्मक विचार ही दिमाग में आना अच्छी और गहरी नींद नाना, ये सारी समस्याइं आपका पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही तो इसके लिए आज बहुत ही राम मार उपाय लेकर आया हूं दोस्तों नमबर वन उपाय है दोस्तों, एक खुराक आप जब इस तवा का सेवन करेंगे, सिर्फ एक खुराक बस एक खुराक खाने के दो घंटे बाद से जिन्दगी भर आपकी जिन्दगी में इन्जाइटी, घबराहट, दिल की धड़कर का तेज हो जाना, अनिंद्रा, निगेटिव विचारों का आना ये सब कोसो दूर चले जाएंगे और जिन्दगी में कभी ये लाउट कर नहीं आएंगे दोस्तों इस तरह का नुस्खा है दोस्तों, दोस्तों मैं पहले बता देना चाहता हूँ, ये नुस्खा थोड़ा सा काश्टली है, थोड़ा महेंगा है नुस्खा, पूरे वीडियो में आपको डिटेल में इस वीडियो में जानकारी दूँगा, थोड़ा सा काश्टली है, लेकिन नमबर वन उपाय है दोस्तों, जितने भी आपने अंग्रेजी इलाज करवाए होंगे, जो अधुनिक मेडिकल साइन्स है, उसके इलाज करवाए होंगे, इलो पैथी के, और जितने भी आयुरुबेदिक इलाज करवाए होंगे, जितनी भी जड़ी बूटियां आपने खाई होगी, उनमें से सबसे नमबर वन उपाय है दोस्तों, फिर से बता देना चाहता हूँ कि काश्टली है, लेकिन पहली खुराक से सारी समस्त्या हैं आपकी जिन्गी से हमेशा के लिए गायब हो जाएंगी, तो बहुत ही अच्छा उपाय है, दोस्तों एक बात मैं आपसे कह चाहता हूँ कि कुछ लोग हैं जिनके पारसल थोड़ा सा रुके हुए हैं क्योंकि हम बेटकर जैनती अभी सुक्रुवार को पड़ गई थी, उसके बाद सनिवार हाफडे हो जाता है, फिर आज संडे है, तो इसलिए पारसल एक दो दिन लेट हो रहे हैं, तो इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ क्योंकि यह हालिडे हैं चुट्टी हैं, बाखी पारसल डेली भेजे जाते हैं, वो लड़का लेकर जाता है, जब भी एक आफिस खुलती हैं, जिनके देहात के हैं, उनको पोस्ट आफिस से हम स्पीट पोस्ट करते हैं, और जिनके सीटी के हैं, उन आम पता, एडिस सब डाल दिया जाता है, अगले दिन वो यहां से भेज दी जाती है, आप देख सकते हैं, अभी कुछ पारसल मेरे पास यहां पर रखे हुए हैं, 6-7 पारसल हैं, तो यह अभी मैंने तयार करके रखे हैं, और यह कल मन्डे हैं, तो कल मैं भेज दूँगा, तो इसकी चिंता ना करें, और दोस्तो एक बात मैं और भी कहना चाहता हूँ, कुछ लोग होते हैं, जो फोन करते हैं, या वार्ट साप करते हैं, तो बहुत सारी डिटेल्स बहुत देर तक बताते हैं, बहुत देर तक बात करते हैं, दोस्तो मैं एक कहना चाहूँगा, साल से इससे परिशान हूँ, ऐसा ऐसा हुआ था, इसके साथ साथ मुझे डाइजेशन की प्राबलम रहती है, इसके साथ साथ मुझे गैस बहुत बनती है, और भी जो समस्यां आप की हो, में में समस्यां, उसको उनको जितना साट में आप बता देंगे उतना ज्यादा उसके लिए आसान हो जाता है उसका इलाज करना क्योंकि उसको टाइम मिलता है जब आप टाइम कम लेते हैं और साट में अपनी बात कह लेते हैं तो उसको टाइम मिलता है सोचने का तो चिकितसक आपको अच्छा से अच्छा इलाज आपका करेगा वो अच्छी से अच्छी दवाईयां आपको देगा जो आप पर काम करेंगे क्योंकि हर व्यक्तिकी थोड़ी situation अलग-अलग होती है कि stage होती है जिसको सुरुवात है उसको कुछ दवाईयां दी जाती है जिसक उसको बहुत ज्यादा क्रोनिक है छोड़ ही नहीं नहीं उसको बेश्ट दी जाएंगे वो उतनी ही देगा जितने की आपकी जरूरत है तो उसे सोचने का मौका दिया करें तो टाइम थोड़ा कम ले फोन पर बात करने का जो प्राब्लम है उसको बहुत जल्दी बता दें अस लाओ हम करते रहते तो इससे निश्चिंत रहा करें सार्ट में बताएं और अपना आडल लगाएं दवा मंगवाएं देखो अभी भी रेड़ी हैं यहां पर पारसल और अभी मैंने कम से कम बीस पारसल लड़के को दीए हैं ताकि वो सुबह भेज दे तो दो दोस्तो चलि लेना है लगभग 50 ग्राम यह आपको ले लेना ब्रामी सूखी इसके साथ जटा मांसी आपको 50 ग्राम ले लेना है दोस्तो इसके साथ आपको बेल गिरी ले लेना है देखो बेल का गूदा होता है बेल गिरी यह ठंडा होता है दोस्तो गर्मियों के लिए एक बहुत ही रा में गर्मी होती है तो ये गर्मियों के लिए एक अम्रत है और दोस्तों हम घर का यूज करते हैं हम बेल पके लाकर उनको तोड़ कर सुखाते हैं देखे ये बिलकुल पका हुआ बेल बिलकुल सुखा हुआ है तो ये काम करता है और जो कमपनी चोन देती है वो हरा कच्छा टेस्ट भी अच्छा हैगा चून के साथ ये मिक्स करके चून में डाल कर देते हैं तो टेस्ट भी बहुत अच्छा हैगा काम भी बहुत अच्छा करता है गर्मी को रहने नहीं देता तो 50 ग्राम बेल गिरी ले ले और इसमें 50 ग्राम आपको लेना है मिसरी धागे वाली ले ये भी बहुत अच्छी मिस्री होती है उसी को सुद्ध करके बना ली जाती ताकि आसानी हो इसके साथ दोस्तों आपको अरजुन चाल लेना है अरजुन चाल दोस्तों देख लिया करें अरजुन चाल की पहचान होती है जो अच्छी अरजुन चाल होती है वो थोड़ी सी कत्थाई कलर की होती है देखिए उसमें थोड़ा सा रेड कलर अंदर होगा रेड और जब आप उबालेंगे तो पानी बिल्कुल रेड हो जाएगा बिल्कुल जैसे सराब का कलर हो जाता है थोड़ा सा red लेकर होता है वो गाड़ा तो इस प्रकार की आपको अर्जुन की च्छाल यूज करने चाहिए बिल्कुल बाहरी वाला नहीं और बिल्कुल गूदा नहीं ये अर्जुन की च्छाल बिल्कुल सही है आप यहाँ पर देख सकते हैं कितनी बेहतरी इन अर्जुन की च्छाल है इस प्रकार की आपको यूज करना है जो थोड़ा सा कथाई कलर लिये होती है और दोस्तों अर्जुन की च्छाल आप देख सकते हैं तो हम सुद्ध करते हैं ये भी इसी के साथ आई थी ये लकड़ी इसको हमने बाहर कर दिया ये सब हम नहीं पीचते क्योंकि ये बिल्कुल बाहरी च्छिलका है इसका कोई मतलब नहीं बिल्कुल बेकार है तो इस प्रकार की आपको गूदे के और च्छिलके के अंदर वाली च्छाल लेनी चाहिए ये काम करते हैं ये की तरीके तो ये 50 ग्राम ले ले और इसके साथ दोस्तों आपको अस्वगंधा लेना है 50 ग्राम जिया दोस्तों अस्वगंधा आपको 50 ग्राम लेना है और दोस्तों इनको कूट पीच्केल बिल्कुल महीन पाउडर कर लेना है मिक्सी से या इमाम दस्ते से आप चाहे जैसे महीन पाउडर कर ले, कपर छन कर ले उसको छान ले कपड़े से काटन के कपड़े से, इनका पाउडर अब दोस्तो आपको क्या इसके साथ लेना है, मैं आपको बता दू इसमें कुछ रस हैं, वो आपको इस्तेमाल करने हैं दोस्तों तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक है मुक्ता सुक्ति भस्म है ये दोस्तों भस्म है मुक्ता सुक्ति भस्म दोस्तों आपको इसको इस्तेमाल करना है मैं बता रहा हूँ कितना आपको डालना है इस पाउडर में तो दोस्तों देख सकते हैं यह 10 ग्राम है और इसकी कीमत है 113 रुपाई है यह 10 ग्राम है 113 रुपाई है दोस्तों मुक्ता सुक्ति भस इसका उपयोग आप यहाँ पर देख सकते हैं रक्त स्राओ रक्तसराओ गर्मी के कारण कभी नाक से होने लगता है कभी कहीं से होने लगता है गर्मी के कारण होता है नाक से खूना नेत्र रोग जो गर्मी के कारण नेत्र की समस्याएं हो जाती है वमन उल्टी में अमल पित जो एसीडिटी जो गर्मी होती है जो पित होता है एसीडिट हैं साब साब आप देख सकते दिल और दिमाग के लिए लाबकारी है तो यह आपको паunach ग्राम उसी powder में mix कर रही है और दोस्तों आप मेरे पास यहां पर आप देख सकते हैं मोती भस्म जी हां दोस्तों वैद दिनात की मोती भस्म आपको ले लेना है दोस्तों और जो ये डिबिया ली हुई है मैंने दोस्तों ये जो मेरे पास है तो इसमें 500 mg है मोती भस्म मोती भस्म स्वर्ण युक्त है 500 mg और इसकी कीमत है दोस्तों 350 रुपए 500 mg आधा ग्राम है दोस्तों एक ग्राम नहीं है यह आधा ग्राम है और इसकी कीमत है 350 रुपए क्योंकि यह स्वरण युक्त है अब देखे इसके क्या फायदे होते हैं दोस्तों पाउस्टिक यह पाउस्टिक होती है दोस्तों ताकत देने वाली सरीर को वह कैलसियम युक्त होने के कारण देख जो चित आपका भ्रहम हो जाता है, चिंत भ्रहम जिसको कहते हैं, जो तमाम प्रकार के भ्रहम आते हैं दिमाग में, एक दिमागी प्राबलम होती है, इसी से एंजाइटी होती है, जो रियल्टी से आप दूर रहते हैं, सोचते रहते हैं, पता नहीं किस प्रकार के, जो कभी आपके साथ होने नहीं उस प्रकार के विचार आते हैं ये हो जाएगा वो हो जाएगा तो वहाँ पर बहुत अच्छा काम करती है और आप देख सकते हैं जूम करके घबराहट दिल दिमाग के रोगों की दवा घबराहट दिल दिमाग के रोगों की दवा तो ये आपको 500 mg ले इसमें ब्राम्ही वटी गोल्ड एक नारमल ब्राम्ही वटी आती है वो सस्ती होती है डाबर की भी आती है वैद्धिनात की जायतर लोग जायतर वैद्ध डाक्टर उसी के प्रियोग करते है लेकिन उसका रिजल्ड उतना नहीं होता वो नारमल रोगियों पर काम करती है लेक अब स्वल्ड यूग तो देख सकते हैं ब्राम्ही वटी गोल और दोस्तों इसके फायदे यहां पर लिखे हुए हैं जीर जोर पुराना बुखार में भी उपयोग की जाती है इस मरण सक्ति बढ़ाने अनिंद्रा वो कास रोगों में लाबदायक है इस मरण सक्ति को बढ़ा कितनी हैं इसकी कीमत है 421 रुपाइ और 10 टेबलेट हैं दोस्तों 441 रुपाई की 10 टेबलेट है क्योंकि यह स्वर लड़ यूक्त है तो महेंगी होगी और दोस्तों इसके साथ आपको लेना है एक जवाहर मुहरा नमबर वन गोल जी हां दोस्तों यहां आपको लेना है की कमजोरी और महर्दें रोगों में लागकारी आप साफ साफ देख सकते हैं दोगतों नमबर वन और अवसदी है दिल और दिमाग की कमजोरी के लिए तुरंत इसके लेने से जैसे आप इंजेक्शन ले लेते हैं ना किसी दर्द का ये किसी पेंड किलर का ये कोई भी इंजे कर देगा खाने के तुरंद बाद तो दिल दिमाग की कमजोरी और नहीं रोगों में लावकारी दिल दिमाग की कमजोरी को तुरंद खत्म करता है बहुत ही नंबर वन है यह सोलर युक्त दवाएं हैं दोस्तों सभी यूज नहीं करते लेकिन मेरे पास ऐसे ऐसे मरीज हैं ऐसे ऐसे रोगी हैं जिनको मुझे देनी ही पड़ती है और जो मुझे से मांगते हैं क्योंकि बहुत सारे क्रोनिक बहुत सारे पुराने रोगी हैं मेरे पास हैं जो इनको बनवाकर इस्तेमाल करते हैं उससे लेकिन फायदा उनको पूरे एक महीने में पूरी तरह ठीक हो जाते हैं दो दिन बाद उनको घबराहट होती ही नहीं सिर्फ दो दिन इस्तेमाल करने के बाद उनको घबराहट होती ही नहीं पहली खुराक से असर करता है दोस्तों पहली खुराक से कम कर देगा फिर थोड़ा सा होगी तो जब आप दूसरी लेंगे तो खत्म हो जाएगी, दो दिन के बाद फिर गवराहट नहीं होती, ना तो बेचैनी होती है, ना तो कोई डर, हाथ, पैर का अपना ये समस्या आती है, तो आपको दोस्तों ये लेना है, और इनको दोस्तों इतनी ही मात् ये 5 ग्राम है, क्योंकि मैंने बड़ी वाली ले ली है, मुझे बहुत जरूरत पड़ती है इनकी, मैं मिला कर देता हूँ, दवाईयां बहुत साही तयार करके बेचता हूँ, मेरे पास बहुत सारे मरी जाते हैं, तो मैं 5 ग्राम इसमें मिलाओंगा, ये 10 ग्राम है, 5 ग्र ये गर्मी को दूर करती है, गर्मियों के लिए बहुत अच्छी होती है, ठंधक प्रदान करती है, पूरे सरीर को, दिमाग को, माइंड को, ब्रेन को ठंधक प्रदान करती है, दिमाग ठंधा रहता है, सरीर आपका ठंधा फिल करेगा, आपको गर्मी का एहसास नहीं होगा कि मैं दवा ले रहा हूं मुझे गर्मी फील हो रही और ताकत बहुत ज़्यादा देता है दिमाग को दिल को बहुत ज़्यादा ताकत देता है तो बहुत अच्छा काम करता है दोस्तों इसी प्रकार से ये है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सक्तिसाली है बहुत ही अच्छी है मोती भस्म मोती भस्म बहुत ही ठन्नक प्रदान करती है दोस्तों गर्मी की सबसे बड़ी दुस्मन है मोती भस्म जो मोती होती हो गर्मी की सबसे बड़ी दुस्मन है इन दवाईयों की पूरी गर्मी को खत्म करेगा और आप बिटर फिल करेंगे आपको गर्मिया समझ में नहीं आएंगी कि मेरी गर्मी कैसे कट गई आपको गर्मी महसूस ही नहीं होगी आप इसका अगर इस्तेमाल करते हैं और दोस्तो आपको मैं बता ही चुका हूँ कि ब्राम्ही वटी स्वर्ण युक्त है बहुत ही अच्छा काम करती है अनिंद्रा में इस मरर सक्ति बढ़ाने में नंबर वन है इस स्वर्ण युक्त है नार्मल वाली उतना काम नहीं करती लेकिन हम यूज करते हैं क्योंकि हमारे पास बहुत सारे रोगी आते हैं और ये जवाहर मोहरा नंबर वन तो नंबर वन है दोस्तो विद गोल्ड आप देख सकते हैं दिल दिमाग की कमजोरियों मेरदय लोगों में लाबकारी बहुत ही अच्छी आउसा दिये तो आपको ये लेना है पांच ग्राम मोती भसम दोस्तो पांसो एमजी है मतलब आपको पाधा ग्राम इसमें मिला देना है और दोस्तो आपको ये लेना है ब्राम्ही वटी स्वरडियोक तो इसकी 10 टेबलेट पीस कर इसमें मिक्स कर देना है और आपको जवाहर मोहरा नंबर वन गोल्ड लेना है दोस्तो इसकी 10 टेबलेट है इसका रेट है दोस्तो आट सो इक् मिक्स कर देना है और मिक्स करके कोई काच का या प्लास्टिक का कोई एर टाइट साफ कंटेनर हो उसमें इस पाउडर को स्टोर करके दख लेना है अब आपको दोस्तों इस्तेमाल कैसे करना है एक चमच आपको सुबह नास्ते के बाद लेना है इसको आप दूद से भी ले सकत बस इतना कर लें, नास्ते के बाद, और एक बार आप साम को ले लें, बस दिन में दो बार लेना है दोस्तों, 100% ये सारी समस्यां आपकी जड़ से पहली खुरांक से असर करेगा, एक महीने यूज कर लोगे, जिन्दगी भर ये घबराहट, इंजाइटी, डिप्रेसन जैसी स हाथ-पैर कापना, जितनी भी समस्यां मैंने बताई है, जिन्दगी भर लोट कर नहीं आएंगी, आप से कोसो दूर ही रहेंगी, आपको देख कर ही डरेंगी, आपके पास आने से ये समस्यां, इतना मजबूत आपके दिल दिमाग को कर देता है, दोस्तों, ये राजाओं तो आज मैंने आपके सास्ट सेर किया है दोस्तों अगर आप मुझसे बनवा कर लेंगे तो ये पूरा नुस्खा मैं आपको 32 रुपए में परोएड करूँगा 32% रुपए आपको देने होंगे मैं एक महीने का आपको तय़ार करके दे दूँगा पूरा आप इस्तेमाल करें, आपको पहली खुराक से फायदा होगा, एक महीने तक अगर आप इस्तेमाल कर लेते हैं, जिन्दगी भर नहीं होगी दोस्तों, बहुत ही अच्छा नुस्का है, दोस्तों जो दवाईयां मैंने भेजी हैं, अभी 600 रुपाई का भी मैं बनाता हूँ, ए वार्साप में मैसेच करते हैं कि सर बहुत ज़्यादा मुझे लाब हुआ, तो आप देख सकते हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, लेकिन एक महीने बाद जिनको नहीं मिल रहा है, जिनको नहीं मिल रहा है, उनके लिए एक नंबर नुस्का है दोस्तों, बहुत बहुत ही अच्छा है जिन्दगी में इंजाइटी नहीं आएगी नीचे दिये गए मोबाइल नमबर पर वार्ट साप करें इसका स्क्रीन साथ भेट दिया करें मुझे तुरंत पता चल जाता है कि कौन सी दवाई इस्तेमाल करना है क्या नुसका बना कर देना है कितने का और भी बता दिया करें कि 32 रुपाय वाला हमें देना है 100 रुपाय डेली की खुराक पड़ेगी लगबक तो बहुत ज्यादा महेंगा नहीं है क्योंकि बहुत से रोगी हैं जो बहुत दो दो चार चार लाख रुपाई वरबाद कर चुके हैं उनके सारे पैसों की भरपाई है अकेले कर देगा तो आप आडर करें निंचे दिये गए नंबर पर अगर आपको चाहिए अगर आपके पास कोई आयुर्वेदिक वैद्ध हैं योग हैं उनको अनुभाव है तो उनसे भी तयार करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं मुझे कोई दिक्कत नहीं लेकिन अगर आप आप मुझे लेना चाहते हैं तो आडर करें वार्साप पे पेमेंड करें पेमेंड करके आड्रेस भेजें मैं आपको दूसरे दिन ही तयार करके दे दूँगा आपको तो मित करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया करें तो वीडि माध